अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome my YouTube channel. उम्मीद करती हूँ मेरी यूट्यूब फैमिली प्यारी प्यारी ठीक होगी और मैं भी अल्लाह पाक के करम से बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ़्ज़ अमान में रखे, आमीन। तो इसी नेक दुआ से आज का व्लॉग शुरू करते हैं। जी तो आप लोग सब कैसे हैं? मुझे लगता है जैसे हमारा हाल है वैसे ही आप सब लोगों का हाल होगा। इतनी सर्दी है, इतनी ठंड। सूरज जो निकला था ना, मतलब हमने सूरज देखा था 2023 में, अब अल्लाह के हुक्म से जो है 2024 लग चुका और अभी तक हमने जो है सूरज नहीं देखा। और इतनी ज़्यादा सर्दी है, बस अल्लाह पाक जल्दी जल्दी से बारिश दे दे और फिर जो है मौसम साफ़ हो जाए। अब बच्चे भी कहते हैं कि मम्मा कब जो है धूप निकलेगी, हम जो है अंदर बैठ बैठ के थक गए हैं। तो मैंने भी बच्चों को कहा कि हम भी कहते हैं कि धूप निकल आए, क्योंकि क्योंकि डेली के जो काम हैं काम भी करने पड़ते हैं और बच्चों को चेंज करवाना, ख़ुद चेंज करना, नमाज़ कुरान और खाना पकाना। और खाना पकाने को तो <laughs> बिल्कुल भी दिल नहीं करता, क्योंकि जो सब्ज़ी होती है ना इतनी ठंडी होती है, बस हाथ लगाने को दिल नहीं करता। और जो मेरी रूटीन है सुबह की, मतलब जो नाश्ता मैं बनाती हूँ, रात को जो है मैं आटा गूंद के रख लेती हूँ, क्योंकि उसके जो पराठे बनते हैं ना इतने मज़े के बनते हैं। और जो तो पराठे जो होते हैं ना, मतलब ताज़ा आटा जो होता है, मतलब गूंद के रखता है, उसके इतने अच्छे नहीं बनते। तो मेरी रूटीन है मैं रात को गूंद के रख देती हूँ और सुबह इतना आटा जो होता है ना ठंडा होता है, बस उसको मैं पहले उसके पेड़े बना लेती हूँ। सारे काम करने से पहले, मतलब चाय बनाने से पहले पेड़े बना के रख देती हूँ। फिर उसके बाद जो है मैं दूध अलग अलग करती हूँ, हरमैन का अलग, और फिर जो है मैं चाय बनाती हूँ। तो चाय के बनने तक कुछ गुजारा हो जाता है, आटा थोड़ा जो है ना नरम हो जाता है, मतलब सर्दी की वजह से जो है ना आटा सख्त हो जाता है और ठंडा। तो फिर मैं उनको क्या है कि पराठे बनाती हूँ, फिर जो है सही बनते हैं पराठे। और खाना बनाने को दिल नहीं करता, बस सर्दी में जो है ना कोई घर का बंदा कहता है काम ना करे, लेकिन गुजारा नहीं होता जब तक बंदा जो है ना घर के काम ना करे और कोई करने वाला ना हो, बंदा घर में अकेला हो, बस बच्चे हों, फिर तो क्या है कि मजबूरी होती है, घर के काम करने पड़ते हैं। तो जी यहाँ पे जो है मैंने कब की थी डीप क्लीनिंग, तकरीबन तकरीबन मुझे लगता है कि चार पाँच मंथ होने वाले हैं। वो वाला व्लॉग भी मेरा इधर है यूट्यूब चैनल पर, तो मैंने वो फुल व्लॉग भी डाला था यूट्यूब पर और पूरे घर की सफाई भी की थी। तो उस टाइम से आज जो है मैंने पर्दे उतारे हैं और बर्तनों पे जो है ना थोड़ी थोड़ी डस्ट थी। वैसे तो ये बर्तन जो है इस्तेमाल में भी रहते हैं, लेकिन फिर भी इन पे डस्ट थी। तो मैंने सोचा है कि।
मैं इन बर्तनों को भी साफ़ कर लेती हूँ और जो पर्दे हैं वो भी वॉश कर लेती हूँ किचन के। पर्दे भी मैंने उतार लिए हैं और बर्तन जो थे ना मैंने उनको भी साइड पे कर दिया है। और यहाँ पे जो है मैंने पहले झाड़ू उठाया तो मेरी जो है ना नज़र बल्ब पे पड़ी है, तो मैंने सोचा बल्ब को मैं उतार के इसको साफ़ कर देती और बोर्ड को भी, तो मैंने इनको साफ़ कर लिया और जाले शाले जो थे ना मैंने वो भी उतार लिया। और उसके बाद जो है मैंने कपड़ा एक उठाया और उससे जो है ये अलमारी की सारी दीवारें, क्योंकि ये कलर है ना, ये कलर सारा ख़राब हो चुका है अब तो ये गिरता रहता है, तो मैंने कपड़े से ये सारी दीवारें भी साफ़ कर ली। और इसके बाद जो है मैं बर्तन साफ़ करके जो अलमारी है ना इनमें सेट करूँगी। यहाँ पे जो है रात के तकरीबन आठ नौ बजे का टाइम है, तो इनके बाबा जो है आ चुके थे। मैंने इनको खाना वाना दे के और फिर मैंने इनके बाबा को कहा कि आप काज़मैन हरमैन के साथ बैठे, मैंने जो है थोड़ा सा काम करना है। तो जब इनके बाबा आ जाए तो काज़मैन हरमैन मुझे बिल्कुल भी तंग नहीं करती, अपने बाबा के साथ आराम से खेलती रहती हैं और बैठी रहती हैं। तो अली ने कहा कि मम्मा मैं आपके साथ आऊँगा और मैं भी साथ में काम करवाऊँगा। तो मैंने इसे कहा कि अच्छा चलें आप भी, फिर इस तरह जो है काम भी जल्दी हो जाएगा और मैं बोर भी नहीं होंगी क्योंकि रात का टाइम है, तो बातों बातों में काम भी कर लेंगे। और यहाँ पे जो है मैंने अब बर्तन साफ़ करके रखने हैं। अच्छा जी, यहाँ पे जो है मैं एक बात कहना चाहूँगी आप लोगों से, जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब कर रखा है और जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब नहीं कर रखा। जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब कर रखा है उनमें से मतलब तीस फ़ीसद में से जो है ना बीस फ़ीसद लोग देखते हैं मेरी वीडियोस को, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो मतलब ये कह लें कि सौ फ़ीसद में से नब्बे फ़ीसद देखते हैं। ये बात आप लोग मेरी सुने। तो अगर आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो सब्सक्राइब करने में क्या मसला है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी, शुक्रिया होगा। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जल्दी जल्दी, जो मेरी वीडियोस देखते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अच्छे अच्छे कमेंट करें। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ में रखे, आमीन। जी। तो ये जो है ना रिपोर्ट मैं देखती रहती हूँ डेली डेली ना देखूँ तो मतलब हफ़्ते दो हफ़्ते बाद देखती हूँ कि मेरे जो सब्सक्राइबर हैं वो मेरी वीडियोस कितनी देखते हैं और जो जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया हुआ। तो मेरे ख़्याल में जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया हुआ वो लोग मेरी वीडियोस ज़्यादा देखते हैं। तो ये मुझे पता है, ये जो है ना मैंने बात उन्हीं लोगों के लिए कही है कि मुझे जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करें। इसके अलावा जो है एक और बात, मतलब हमारा जो माशरा है हमारे माशरे में जो रहने वाले इंसान हैं, हर इंसान के पास मोबाइल है, टिकटॉक है, फेसबुक है, व्हाट्सएप है। मतलब सोशल मीडिया में जो जो ऐप इस्तेमाल होती है ना, हर ऐप है, लेकिन मोबाइल भी है, हर चीज़ देखते हैं। और अक्सर जो है ना लोग मुझसे मिलते हैं तो मुझे कहते हैं तुम टिकटॉक बनाती हो, या मतलब ये कह देते हैं तुम यूट्यूब पर वीडियो बनाते हो, ये करती हो, वो करती हो। यार बंदा वीडियो बनाए, टिकटॉक बनाए, कंटेंट अच्छा होना चाहिए, वीडियोज़ अच्छी होनी चाहिए। और मोबाइल बुरी चीज़ नहीं है, या यूट्यूब या टिकटॉक बुरी चीज़ नहीं है। मोबाइल का गलत इस्तेमाल बुरी चीज़ है, बंदा ठीक इस्तेमाल भी कर सकता है। जैसे अब यूट्यूब पर इस्लामिक चैनल्स हैं और उसके अलावा जो है कुकिंग के चैनल्स हैं। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि मोबाइल बुरी चीज़ नहीं है, मोबाइल का गलत इस्तेमाल बुरी चीज़ है। अगर मैं अब यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करती हूँ, व्लॉग बनाती हूँ, टिकटॉक बनाती हूँ, तो क्या है कि जो सरपरस्त होते हैं ना, उनकी इजाज़त से, मतलब इनकी बाबा की इजाज़त से, और मुझे ख़ुद भी शौक़ है कुकिंग का, उसका जो है फुल सपोर्ट मेरे साथ, अल्लाह पाक बस मुझे कामयाब करे। और आप लोग जो है ना ये बात जहन से निकाल दें कि टिकटॉक बुरी चीज़ है, यूट्यूब बुरी चीज़ है, मोबाइल बुरी चीज़ है। कोई इसमें से कोई चीज़ भी बुरी नहीं है, बस इसका इस्तेमाल ठीक होना चाहिए, तो फिर कुछ नहीं होता इससे। अच्छा जी, बातों बातों में यहाँ पे जो है मैंने बर्तन साफ़ करके रख दिए और नीचे वाली जो जगह है ना तीसरे स्टेप में, अब बस इधर रखने हैं और तकरीबन काम जो है मेरा मुकम्मल हो गया है। और क्या है कि आप लोगों ने मेरी बातों से बिल्कुल भी नाराज़ नहीं होना। ये जो है मैंने इसलिए कहा कि अक्सर बंदे यही सोचते हैं कि ये ये चीज़ बुरी है, ये चीज़ बुरी है। तो बुरी चीज़ कोई भी नहीं होती, बस इसका इस्तेमाल जो है अच्छा होना चाहिए। तो इसलिए मैंने ये बात क्लियर करवा दी। जो लोग ये वीडियोस मेरी देखते हैं और कहते हैं कि मैंने सोचा कि मैं इनको ये जो है ना अपना जवाब इधर ही दे दूँ।
अच्छा जी, यहाँ पे जो है दोपहर के खाने में हम बना रहे हैं उसू और क्या है कि आलू। अच्छा जी, एक बात है, उसू को उर्दू में क्या कहते हैं और इंग्लिश में अगर किसी को पता है तो मुझे कमेंट में बताए। तो यहाँ पे जो है मैंने सब्ज़ी को काट ली है और धो लिया है और अब जो है मैंने सालन बनाना है। अच्छा जी, यहाँ पे जो मैंने बात की कि हमारे माशरे में कुछ इंसान है तो इसी तरह मुख्तलिफ़ ज़मीर के मुख्तलिफ़ इंसान होते हैं, मुख्तलिफ़ तरह की सोच रखने वाले। तो कुछ इस तरह के इंसान है कि जो कहते हैं कि दूसरों को क्या कहते हैं कि ताना देते हैं कि हम जो है ना आप लोगों को रिज़्क देते हैं। तो वो क्या है कि अपने आप को खुदा समझते हैं कि हम क्या बड़ी चीज़ है, हमारे पास जो आ गया है पैसा तो हम जो है खुदा हैं हर किसी के, हम हर किसी को हम दे रहे हैं। तो ये बात अपने जहन से जो है ना निकाल दें। रिज़्क देने वाला अल्लाह है, अल्लाह की ज़ात है और इज़्ज़त देने वाला भी अल्लाह पाक की ज़ात है। कोई इंसान किसी को रिज़्क नहीं दे सकता और इज़्ज़त भी, और ये इज़्ज़त और रिज़्क अल्लाह पाक की ज़ात देने वाली है। और ये बात वाह वाह तय है कि मौत हर किसी को आनी है। ये नहीं कि ये अमीर है ये नहीं मरेगा और ये गरीब है ये मर जाएगा, नहीं, अल्लाह पाक ने हर किसी को बराबर रखा और जो है ना हर इंसान को मौत आनी है। और कब्र जो होगी ना उस पर भी नहीं लिखा होगा ये अमीर है ये गरीब है, सब की एक जैसी कब्रें होगी। तो इसलिए नेक अमाल करें और जो है ना बेगुनाह किसी को ना लगाएं, तो अल्लाह पाक भी आपसे राज़ी रहेगा और दुनिया वाले भी। तो खैर हर किसी ने जो है ना जवाब आगे जाके देना है, यहाँ तो जो कर ले कर ले, तो आगे जो होगा तो देखा जाएगा। अभी तो तू करता जा मौज मस्तियाँ, जो करना है कर ले।
अच्छा जी, बातों बातों में यहाँ पे हमारा सालन होने वाला है रेडी। और यहाँ पे पहले मैंने आलू और उसू को डाला और उसके बाद जो है जब वो अच्छी तरह पक गए तो उसके बाद मैंने स्पाइसेस डाले और सब्ज़ मिर्चें, सब्ज़ धनिया और खुश्क धनिया डाला और उसके बाद जो है मैं इनको अच्छी तरह पकाऊंगी और उसके बाद जो है मैं उतार लूँगी और फिर हम जो है इस सालन को एंजॉय करेंगे। और किस किस को पसंद है उसू तो मुझे कमेंट में बताए, मैं आप लोगों के लिए भेज दूँगी इंशाअल्लाह।
अच्छा जी, यहाँ पे जो है हमारा सालन होने वाला है रेडी और इसके साथ ही जो है मेरे व्लॉग का भी एंड होने वाला है। तो यहाँ पे देखें जी सालन हमारा जो है तैयार हो गया है और अब हम जो है खाने लगे हैं। अच्छा जी, अगर मेरा आज का व्लॉग आप लोगों को पसंद आया तो मेरे व्लॉग को लाइक करें, शेयर करें और एक अच्छा सा कमेंट। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आमीन। तो फिर मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।